तो नमस्कार, आप सभी का बहुत स्वागत है आज के कन्या राशि में 13 August की बात कर रहे हैं दोस्तों। दोस्तों, क्या आप कन्या राशि के जातक हैं? अगर कन्या राशि के जातक हैं तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें और बेल आइकन की प्रेस करके कमेंट में जय माता दी जरूर लिख लें। आइए जानते हैं कन्या राशि वालों का दिन कैसा गुजरेगा, क्या अनहोनी होगी, क्या खुशखबरी है, पूरा विस्तार से जानेंगे वीडियो में। कन्या राशि वालों के लिए सितारों के अनुसार आज का दिन व्यापारिक कार्यों में तेजी की स्थिति को दर्शाने वाला रहेगा। आज का दिन सिर्फ व्यापार ही नहीं बल्कि कई मामलों में अपने आप के लिए अच्छा रहने वाला है। जो लोग ज़्यादा चमक धमक वाले एवं सज्जा सजावट वाले उत्पादों से संबंधित कार्यों को प्रधानता दी जाएगी और साथ में इससे संबंधित कार्यों में अच्छी बिक्री देखी जाएगी। भूमि संपत्ति से संबंधित किसी सौदे को लेकर सकारात्मक बातचीत देखी जा सकती है। नौकरी पेशा वर्ग में कर्मचारियों का काम का अधिक बोझ बना रहेगा। आज आपको कोर्ट कचहरी के कामों में सफलता मिल सकती है। साथ ही आज आपको अपने अटके हुए काम करवाने के लिए किसी की सिफारिश करवानी पड़ सकती है। आइए जानते हैं आज का पारिवारिक जीवन। वैवाहिक संबंधों से भावनात्मक करीबी बढ़ेगी। दोनों एक दूसरे की मनोस्थिति को समझते हुए व्यवहार करते देखे जाएंगे। शाम के समय आप किसी मंगलिक कार्य का भी हिस्सा बन सकते हैं। दोस्तों, आइए जानते हैं आज आपकी सेहत कैसे रहने वाली है। सीने में दर्द संबंधी कोई परेशानी देखी जा सकती है। हृदय रोगियों को परेशानी हो सकती है, तो अपना ध्यान रखें एवं दवा व परहेज संबंधित कोई लापरवाही ना बरतें, अन्यथा तबीयत और बिगड़ सकती है। आइए जानते हैं कन्या राशि का आज उपाय क्या है। उपाय जानना बहुत ज़रूरी है दोस्तों, उससे आपके जीवन में क्या अनहोनी होगी उसका पूरा समाधान बताया गया है। आइए जान लेते हैं। विष्णु सहस्त्र नाम का पाठ करना अत्यंत लाभकारी साबित होगा। और ऐसे ही रोजाना राशिफल जानने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें, कमेंट में जय माता दी जरूर लिख लें।